अगला है कि गो सेवा पारलो की करम है या अलो की करम चलो फिर दोबारा उतर दे देता हूँ गो सेवा लो की करम भी है पारलो की करम भी है अलो की करम भी है पहले तीनों में डिफरेंस क्या है तो मैं आपको बताना चाहूँगा जो काम इसी दुनिया में काम आते हैं उसको कहते हैं लोकिक कर्म जैसे पढ़ना, कमाना, खाना, विवाशादी, घर गरिस्थी यह सारे कर्म जो हैं यहीं के लिए हैं आगे काम आने वाले नहीं इसलिए कर्म लोकिक जो भी आप अपने परिवार के लिए कर रहे हैं सब लोकी कर्म यही काम आएंगे पतनी यही काम आएगी आगे नहीं बच्चे यही काम आएगे आगे नहीं आज कल तो यहां की भी गरंटी नहीं रही वैसे बच्चों की लेकिं फिर भी बच्चे यहीं कर सकते हैं आगे कुछ नहीं तो जो कर्म हमारे क्यों यहां काम आएंगे उनको लोकिक कर्म कहते है मकान बनाया यह लोकिक कर्म है यहीं काम आएगा यह लोकिक कर्म है पर्सपर के सम्मंद नहीं बहा रहे हैं यह लोकिक कर्म है यहीं के लिए आगे कुछ नहीं है और पर्लो की करम किसों कहते हैं जैसे उदान की रूप में अपने बच्चे को आप पड़ा रहे हैं तो वो करम आपका यहीं काम आएगा वो पुर्णे नहीं जो ले के जाएगा। पुर्णे को कहते हैं पर लोग की कर्म पुर्णे का मरतलब किसी गरीब को पढ़ा दो गरीब के बच्चे को वो कर्म पर लोग की कर्म वो आपको स्वर्ग ले जाएगा लेकर अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं ये कर्म आपको स्वर्ग नि ले जाएगा तो किल यहीं केली काम आएगा, आगे नीकाम आना है तो संसार की जो सम्मंदम निभाते हैं सब लोग की करम हैं, पर लोग की करम नहीं किसी दिन दूखी की सेवा करो, गरीब की सेवा करो यह पर लोग की करम है, यह हमको स्वरक ले जाएगा ग्रिस्ट के भौगने से स्वरग थोड़ी जाओ गए शादी करने से स्वरग थोड़ी मिलेगा यह तो यहां के लिए है आगे कोई काम नहीं आने वाला जो यहां काम आए लोकी और जो हमको स्वरग ले जाए और अगला जनम अच्छा कर दे उसको परलोग की करम कहते है और अलोग की करम किसको कहते है जो हमको परलोग से भी आगे ले जाए अलोग में अलोग में ले जाए वो अलोग की करम अलोग कहते है भगवान के धाम को जैसे नाम जब करना, पूजा करना, पाठ करना, चिंतन करना ये सब कौन से कर्म है अलो की कर्म है जो हमको भगुत देखो परिवार की सेवा लो की कर्म गरीबों की सेवा परलो की कर्म और संतों की सेवा अलो की कर्म है तीनों सेवा है तीनों ही काम है तीनों ही कर्म है फिर सुनेंगे परिवार की सेवा लोकिक कर्म यहीं काम आएगा आगे ने गरीबों की सेवा परलोकिक कर्म और संतों की सेवा अलोकिक कर्म यह भगवान तक ले जाएगा अब आप समझेंगे लोकि परलोकिक अलोकिक किसको कहते हैं यह पूजा पाठ करना भी अलोकिक है मंदर की स्थापना करना अलो की कर्म है जैसे हम संतों को लेक स्वाट कुटिया बना रहे हैं बना ली बरसाना में तो ये अलो की कर्म है होस्पिटल बनाया संतों के लिए निश्वलुक सेवा ये होस्पिटल बनाया हमने ये कौन से कर्म है अलोकिक भगवान के लिए बरसाना ब्रिंदावन में एक स्वाट कुटिया अभी सुरू हुनी होई क्योंकि परसों ही रिजिस्ट्री होई जैसे कि आपको पता है अब यहां हम एक स्वाट कुटिया बनाएंगे और फिर महिला संतों को दान कर देंगे यह कौन सा करम हो गया अलोकिक तो लोकी करम जो यहां सुख दे पर लोकी करम जो स्वर्ग में सुख दे अलोकी करम जो भगवान के धाम में ले जाएगा तो लोकी करम भी खतम हो जाएगा मिट जाएंगे सब यहां का सुख भी और यहां के लोग भी यहां के करम भी भोगने के बाद खत्म और जो गरीबों की सेवा की दिन दुख्यों की सेवा की वो हमको स्वर्ग ले जाएगा वहां भी पूर्णया भोग लेंगे पूर्णया खत्म भोगते ही पूर्णया खत्म फिर वापिस दुनिया में पैदा होना पड़ेगा मने कल्यान उससे भी नहीं हुआ तो कल्यान किस से होगा कल्यान कहते है हमेशा के लिए भगवान मिल जाए यद गत्वा नै निवर्तंते तद्धामह परममम भगवान के धाम में जो एक बार चला गया फिर वापिस माया में दुखी होने के लिए जनमने मरने के लिए नहीं आता तो भगवान का जो धाम है वो अलो की करमों से ही प्राप्त होता है वो सदा के लिए अब ये धाम है अविनाशी सुख है परमातम का अक्षय सुख है ना तो स्वर्ग में अक्षय सुख है ना दुनिया में अक्षय सुख है यहां तो सुख आएंगे चल जाएंगे खुशी आने से पहले जाने को तयार रहती है और गमी आकर इनसान की सदा गमखार रहती है खुशी दहली जिको ही छू कर वापिस लोट जाती है और गमी आठों पहर बन करके पहरेदार रहती है यह संसार है या थोड़े समय के लिए सुख थोड़े समय के लिए आप कहेंगे माराजी कैंसर तो सदा के लिए आ जाता है कैंसर भी सदा के लिए नहीं कैंसर को ले के जाओगे छोड़े के जाओगे पहले बताओ तो फिर सदा के लिए कहां दुख है ये थोड़े समय के लिए सीर को छोड़ी जाएंगे तो ये कैंसर हमारे साथ हो जाएगा नहीं इसलिए ये भी लोकी की है यही का है आगे ये भी जाएगा नहीं जैसे दुख छोड़के जाएंगे ऐसी सुख भी छोड़के तो दोनों थोड़े समय के लिए स्वर्ग हजारों सालों के लिए अंतर इतना है सदा के लिए ना यहां का सुख ना स्वर्ग का सुख सदा के लिए है भगवत धाम का सुख इसलिए गीता में कहा यद गत्वान निवर्तन तेत धाम परमम भगवान का जो धाम है वो सदा के लिए मिलता है, वो रो मिलेगा अलोकिक कर्म से, अब आप लोगों ने भूमी दान किया, अब तो हम लेंगे नहीं, मैंने परसुई मना कर दिया, क्योंकि यह रिजिस्ट्री हो चुकिया, हिसाब अब हो चुक है, अब आप नहीं देंगे, देंगे तब भी हम नही मिलेंगे, ओ दिन था दो, आपको मिला था, अब चुक गए तो चुक गए, अब कोई दान न करे, क्योंकि जमीन के लिए हमको था, वो हो गया काम, हो गी रिजिस्ट्री, अब आप देंगे तो हम क्या करेंगे उसका, जमीन के लिए आप देंगे, तो जमीन तो हम ख्री दे और जबकि इतनी महिमा थी एगज भूमी दान करने की आप लोग चूक गए हो जिस चीज का दान किया जाता है वही वस्तु मिलती के नहीं कुछ और मिलेगा जो चीज दान करेंगे कई गोना होकर के भगवान देंगे के नहीं और दान किसका कर रहे थे आप ब्रिंदावन के भूमी का, तो उसके बदले में क्या देंगे भगवान जो लेकर चूक गए अब आप देंगे तब यह मनहीं लेगे, दो दिनका समय मिला था आप लोओं को नहीं जानते नहीं, तो यह अलो की कर्म था, किसी ग्रीब को भूमी दान करो, यह परलो की कर्म, और संतों को दान क करो भूमी का ओई ब्रंदावन की भूमी का संतों की कुटिया बननी उसमें वो अलो की कर्म था